हाय फ्रेंड्स, conjunction टॉपिक की अभी तक हमने तीन क्लासेस पढ़ी है और उन तीनों क्लासेस में हमने ग्रामर के उन छोटे-छोटे रूल्स को डिस्कस किया है जिनको SSC exams बार-बार पूछ, पूछती है उन क्वेश्चंस को। देखिए, उसी सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हैं और चलते हैं अपनी फोर्थ क्लास की ओर। देखो, आज हम बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो बार-बार एसएससी पूछती है उन्हें हम डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहला जो आपका पार्ट है वो है such. देखिए, आपके एग्जाम में पूछेगा such को। पहली बात तो आपको ध्यान रखना है कि such के बाद में आपको कभी भी डब्ल्यू एच वर्ड का इस्तेमाल इस तरीके से विच वगैरह, वेन वगैरह ऐसे लगा करके आपको दे देगा, तो कभी भी आपको विच का यूज नहीं करना है। such के बाद में या तो एज का इस्तेमाल होता है और या आपको दैट का इस्तेमाल करना है। such as या such that का यूज करना है आपको। सबसे पहली बात तो फर्स्ट वन आपको ध्यान रखना है कि such के बाद में विच का यूज नहीं, एज या आपको दैट का यूज करना है। फर्स्ट वन, पहला तरीका। सेकंड देखो, सेकंड बात ये कि जब such का आप यूज करोगे उस दौरान कभी भी such के पहले आर्टिकल का इस्तेमाल ना करें, कभी भी अ such इस तरीके से आप यूज ना करें। such के आर्टिकल बाद में इस्तेमाल होते हैं। आपको कैसे यूज करना है, such और such के बाद आपको आर्टिकल यूज करना है, ठीक है ना। such आर्टिकल उस कंडीशन में इस्तेमाल होता है जब उसके बाद में कोई काउंटेबल सिंगुलर नाउन का इस्तेमाल किया जाता है। तो such अ, ना कि अ such आप यूज करोगे। क्लियर है? तो such के बाद आर्टिकल पहले नहीं बल्कि आर्टिकल हमें बाद में यूज करना है। दो सिंपल रूल हुए, तो such के बाद एज या such के बाद that use करना है। सेकंड बात, such के पहले आर्टिकल यूज नहीं करके हमें such के बाद में आर्टिकल यूज करना है। सेकंड वन, तीसरा तरीका, ये बात आपको बात ध्यान में रखनी होगी कि such के बाद एज या such के बाद एज तब आता है जब उनके बीच में कोई नाउन का इस्तेमाल किया जाता है। such के बाद में एज व such के बाद में दैट, मतलब आप such के बाद में एज या दैट का इस्तेमाल करते हैं और उसके बीच में जरूरी है कि आपको इनके बीच में नाउन का इस्तेमाल करना होगा, ठीक है। यदि नाउन की जगह यदि आप एडजेक्टिव या कोई भी एडवर्ब यूज करते हैं तो उस कंडीशन में आपको यहां पर so का यूज करना है, जो कि हम आगे कंपैरिजन पढ़ेंगे कि so that में और such that में क्या अंतर है, ठीक है ना। तो so that और such that अंतर होता है। such that के बीच में या such as के बीच में नाउन का इस्तेमाल होता है, ये बात आप जरूर ध्यान रखें। क्लियर है? तो तीन आपके मेजर चीजें यहां पर ध्यान रखना है कि such के बाद डब्ल्यू एच वर्ड which का इस्तेमाल नहीं करके एज या दैट का यूज करना है। सेकंड बात, such के पहले आर्टिकल नहीं बल्कि such के बाद में आर्टिकल लगाना है। तीसरी बात आपको ध्यान रखना है कि such as व such that के बीच में आपको नाउन का इस्तेमाल करना है। क्या यूज करोगे? नाउन इस्तेमाल होगी। क्लियर है? देखो फोर्थ वन, अब बात आती है कि such के बाद में एज कब लगाएं और such के बाद में आप दैट कब लगाएं। एज और दैट, इनके बीच में थोड़ी कंट्रोवर्सी चलती है कि such as और such that का इस्तेमाल हम कहाँ कहाँ करें। देखो, सबसे पहली बात आपको ये ध्यान रखनी होगी कि such के बाद में एज का नियम देखो, देखिए फर्स्ट वन, एक बात आपको ध्यान रखना कि यदि कोई सेंटेंस आपका such से स्टार्ट होता है, ठीक है, यदि कोई सेंटेंस such से स्टार्ट होता है और उसके बाद में यदि मान लो आपकी कोई वर्ब दे दी जाए, इस तरीके से such के बाद में यदि सीधे आपको वर्ब यदि दे दी जाती है तो ध्यान रखना उस सेंटेंस में आपको आगे क्या करना है, दैट का ही इस्तेमाल करना है। उस कंडीशन में आप वहां पर एज का इस्तेमाल नहीं करके आपको वहां पर दैट का यूज करना है। क्लियर है? कुछ क्वेश्चन देखिए, हम इसके साथ साथ कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। देखिएगा इस सेंटेंस को यहां पर देखो, एक पहली बात ये तो देखो बड़ा सरल सा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को देखो, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है आपसे कि she was such a beautiful lady, we all wanted to have a glimpse of her. यहां इस सेंटेंस को देखना क्या किया हुआ है, यहां पर पहली बात तो आपने such का इस्तेमाल किया है, तो आर्टिकल आपने बाद में यूज करा है, लेकिन आर्टिकल किसके लिए इस्तेमाल करते हैं, नाउन के लिए। ग्रामर का सीधा सा नियम आपको पता होना चाहिए कि नो नाउन नो आर्टिकल। ये जो आर्टिकल इस्तेमाल किया है ये हमने या नाउन के लिए इस्तेमाल किया। ये लेडी सिंगुलर नाउन है, इस वजह से हमने यहाँ such ए लिख दिया। यदि मान लो यहाँ पर लेडी की जगह लेडीज होता तो ऑब्वियसली यहाँ पर आर्टिकल हम नहीं लगाते। तो such अ ब्यूटीफुल लेडी, देखो या ब्यूटीफुल एक एडजेक्टिव होता है, एडजेक्टिव और एडवर्ब आने पर सो होना चाहिए, लेकिन यहां पर नाउन दे रखी है तो आपको such ही इस्तेमाल करना होगा। तो आपने कह दिया कि she was such a beautiful lady. अब आगे क्या कर रखा है देखो कि we all wanted to have a glimpse of her. आप कह रहे कि वो इतनी ज्यादा सुंदर लेडी थी कि हम सब क्या उनकी एक झलक देखना चाहते थे। ग्लिम्स से मतलब झलक होती है कि हम उनकी एक झलक देखना चाहते थे। अब क्या होता है कि आपने यहां पर क्या कर दिया कि आगे सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट और वर्ब लगा करके आपने यहां पर एक क्लोज बना दिया। तो जब भी कभी इस तरह such के बाद और आगे यदि मान लो कोई क्लोज दे रखा है, एक पूर्ण क्लोज क्लोज मान लो आपको दे रखा है, उस कंडीशन पे आपको वहां पर दैट का यूज करना है। क्या यूज करोगे? दैट, ठीक है ना। और दूसरी बात, एक यहां पर रीजन और रिजल्ट का भी एक ऑप्शन आता है। देखो रीजन क्या है कि आप कह रहे हो, आपका रिजल्ट क्या बन रहा है कि आप उसकी एक झलक देखना चाहते थे, और आप उसकी झलक क्यों देखना चाहते थे? क्योंकि वो बहुत ज्यादा क्या थी, सुंदर थी। तो रीजन यह था कि वो बहुत ज्यादा सुंदर थी और रिजल्ट क्या था कि आप उसके एक झलक देखना चाहते थे। तो जब भी कभी रीजन और रिजल्ट का सेंस आता है तो आपको वहां पर दैट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। क्लियर है? तो एक सेंस आप यहां पर भी ध्यान रखें कि जब such का इस्तेमाल करते हो, जब such का इस्तेमाल करते हो उस कंडीशन में आपको दैट का इस्तेमाल करना है यदि आपको आगे कोई क्लॉज दे रखा हो। आपको that use करना है यदि आगे कोई इस तरह सब्जेक्ट और वर्ब दे करके मान लो कोई आपको क्लॉज दे रखा हो, ठीक है ना, उस तरह आप और एक भी सेंस इसमें भी याद रख सकते हो कि यदि मान लो पहले आपको रीजन दे रखा हो और बाद में उसी का मान लो कोई रिजल्ट दे रखा हो, ठीक है ना, तो उस कंडीशन में आपको वहां पर such that का इस्तेमाल आपको करना है। क्लियर है? तो आपको यहां पे क्या होना चाहिए ऑप्शन, that होगा, एज होगा, विच होगा, हुम होगा। पहली बात तो ये ध्यान रखना कि such के बाद कभी भी डब्ल्यू एच वर्ड का इस्तेमाल आपको नहीं करना है, या तो that use होगा या एज यूज होगा। क्लियर है? लेकिन यहां पर हम एज का इस्तेमाल नहीं करके such के बाद यहां पर हम दैट का यूज करेंगे। क्लियर है? ये बहुत ज़्यादा एग्जाम्स में पूछे जाने वाले आपके रूल्स में से हैं। अभी हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपको पता हम साथ साथ करते हैं तो आपके वेरीफाई हो जाएंगे। ये देखो अगला क्या कह रहा है, देखो कि such was her behaviour everybody disliked her. इस सेंटेंस में क्या कर रखा है आपने, inversion कर रखा है। एक रूल है, आगे inversion का एक रूल आएगा जो डिस्कस करेंगे हम उस टॉपिक के अंदर, लेकिन यहाँ पे आप एक सिंपल वे में ध्यान रखना कि such से जब कोई सेंटेंस आप स्टार्ट कर देते हैं तो उस सेंटेंस में आपको inversion करना पड़ता है। मीन्स आप हेल्पिंग वर्ब को आप सब्जेक्ट से कहाँ रखते हो, पहले रखना पड़ता है। तो आपने यहाँ पर वॉज को पहले रख दिया, यहाँ हेल्पिंग वर्ब नहीं होकर के वॉज आपके सेंटेंस की ही मेन वर्ब है, लेकिन इसी को हमने क्या कर दिया, कंप्लीट inversion कर रखा है। तो ध्यान रखना कि such से सब जब कोई सेंटेंस स्टार्ट होता है तो हमें उसमें कंप्लीट inversion करना होता है। तो आपने कहा such was her behaviour, यहां देखो हर बिहेवियर, बिहेवियर आपकी नाउन है, यहां पर नाउन की पहचान पॉजेसिव आपने लगा रखा है, नो नाउन नो पॉजेसिव का नियम भी अप्लाई होता है। जिस तरह नाउन की पहचान आपका आर्टिकल होता है वैसे ही नाउन की पहचान आपका पॉजेसिव एडजेक्टिव भी होता है। तो such was her behaviour. अब जब भी आप सेंटेंस को such से स्टार्ट करोगे और उसके बाद यदि आप वहां पर वर्ब लगाओगे, ठीक है ना, तो उस कंडीशन में आपको वहां पर आगे दैट का ही इस्तेमाल करना होगा। आगे क्या लिखोगे, that everybody disliked हर। यहां पर भी आपने क्लोज बनाया है, एवरीबडी सब्जेक्ट कर दिया और डिसलाइक्ड आपने वहां पर ऑब्जेक्ट कर लिया। ऑब्वियसली आपको such के बाद में डब्ल्यू एच वर्ड का इस्तेमाल तो आप कर नहीं सकते, तो विच और होम तो यहां पर अपने आप ही कट जाएगा। बात आती है यहां पर कि एज और दैट में से क्या लगा है, तो ऐसी कंडीशन में हमेशा दैट का इस्तेमाल होगा। क्लियर है? तो ध्यान रहे कि यदि such से आपका सेंटेंस स्टार्ट हो और उसके बाद में यदि कोई वर्ब दे रखी हो, such से सेंटेंस स्टार्ट हो और उसके बाद में मान लो कोई वर्ब दे रखी हो, तो उस कंडीशन में हम आगे एज का इस्तेमाल नहीं करके आपको वहां पर दैट का यूज करना होगा। क्लियर है? तो एक तो बात ये ध्यान रखना है कि जब कभी भी रीजन और रिजल्ट यदि क्लॉज आता है तो रिजल्ट क्लॉज के साथ दैट का इस्तेमाल करना होता है, और आगे मतलब क्लॉज दे रखा हो, सब्जेक्ट और वर्ब का सेंस दे रखा हो, एक सेंस ये। सेकंड आपको ध्यान रखना है कि such के बाद जस्ट कोई वर्ब आती है, inversion कर रखा है, तो उस कंडीशन में भी एज नहीं बल्कि आपको किसका यूज करना है, दैट का यूज करना है। क्लियर है? बहुत ही सरल है, सिंपल तरीके से आप इसे समझें। देखो अगला देखो रूल क्या कहता है, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखो क्या कह रहा है कि he is a such good student, he is a good student that everybody likes him. देखो यहां पर आगे दैट लगा करके आगे वापस सब्जेक्ट और आपकी वर्ब दे रखी है। इसका मतलब क्या है कि आगे क्लॉज दे रखा है, और कौन सा क्लॉज है, that clause लगा रखा है। अब यहां पर क्या होता है कि यहां पर आपने क्या कर दिया, स्टूडेंट एक नाउन का इस्तेमाल कर दिया। अब यदि so that या such that, यहां पर दो चीजें आती है, एक तो so that और एक होता है such that. So that का इस्तेमाल तब होता है जब आपको यहां बीच में एडजेक्टिव या मान लो एडवर्ब दे रखी, अकेला एडजेक्टिव या अकेली एडवर्ब मान लो दे रखी हो या एडजेक्टिव और एडवर्ब दे रखे हो, उस कंडीशन में आप वहां पर सो का इस्तेमाल करेंगे। क्लियर है? आपने तो यहाँ पर नाउन दे रखा है, स्टूडेंट आपने दे रखा है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर सो का इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसको हम क्लियर करेंगे, अगला जो रूल आएगा आपका सो और दैट का, उसमें क्लियर करते हैं। देखो अब बात आती मच that तो होता नहीं है, और टू के साथ that clause नहीं चलता, टू के साथ हम लगाते हैं टू इन्फिनेटिव, ठीक है ना। तो ऑब्वियसली यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, such करना पड़ेगा। तो ऑब्वियसली यहां पर क्या लगाओगे, such. इसी तरीके से आपको देखना होगा कि यहां पर क्या किया कि आगे पूरा का पूरा क्लोज दे रखा है, तो आपने क्या लगा दिया, such that लगा रखा है। ये तो फर्स्ट ही जो अभी तक हम रूल पढ़ा है उसी को आपने यूज किया है। और such के आर्टिकल हम कहाँ लगाते हैं, पहले। सो जब लगाते हैं तो आर्टिकल हमें सब्जेक्ट के एडजेक्टिव के बाद में लगाना होता है, ठीक है ना। चलिए fourth one, the issue is of such great importance which we cannot afford to ignore it. देखो इस सेंटेंस को समझना, आगे क्या किया है, देखो the issue is of such great importance और आगे कर दिया विच। अब आपको पता होना चाहिए कि यहाँ such लगाओ या सो लगाओ, आगे डब्ल्यू एच वर्ड का इस्तेमाल तो नहीं करेंगे, हमें क्या लगाना पड़ेगा, दैट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। आगे क्या कर रखा है, we can not afford to ignore it. आगे आपने पूरा का पूरा क्लॉज लगा रखा है और ये पूरा का पूरा रीजन है इसका, रिजल्ट है इसका। The issue is of such great importance that we cannot afford to ignore it. Obviously such के बाद आपको यहां पर दैट का इस्तेमाल आपको करना पड़ेगा। क्लियर है?
चलिए, तो यहाँ पर कुछ चीजें देखो समझ में, समझ में आनी चाहिए आपके कि पहली बात हमने पढ़ा कि such के बाद दैट का इस्तेमाल उस कंडीशन में होगा जब उसके बाद क्लोज दे रखा होगा, या रीजन या रिजल्ट यदि क्लोज आते हैं तो रिजल्ट क्लोज से पहले आपको दैट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। फर्स्ट कॉन्सेप्ट आपका। सेकंड कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा कि such के बाद यदि कोई वर्ब आती है, मतलब ये inversion कर रखा हो, उस कंडीशन में आपको वहां पर दैट का इस्तेमाल करना है। क्लियर है? थर्ड भी आपका यही, यही सेंस था आपका, क्या था, आगे that clause दे रखा था, ऑप्शन के अंदर आपको such भरने को दिया। फोर्थ के अंदर भी आपने such और that, such के बाद डब्ल्यू एच वर्ड का इस्तेमाल नहीं करते हुए हमें एज या दैट का इस्तेमाल करना है। एज क्यों नहीं लगाया? क्योंकि आगे पूरा का पूरा आपने क्लॉज दे रखा है जो कि आपका रिजल्ट क्लॉज है, रीजन आपका फर्स्ट वन बन रहा है। देखिए फिफ्थ वन सेंटेंस क्या कहता है, देखो, her behaviour was everybody disliked her. अब इसमें क्या inversion नहीं किया, inversion नहीं किया, लेकिन सेंटेंस आपका क्या बनाएगा कि so that तो क्या होगा, ताकि होता है, लेकिन her behaviour was so that तो क्या होगा, उसका रिजल्ट होना चाहिए पूरा का पूरा। तो ऑब्वियसली यहां पर so that का इस्तेमाल नहीं करेंगे। देखो such as का इस्तेमाल हम यहां नहीं, हमें क्या करना पड़ेगा, such that लगाना पड़ेगा, क्योंकि देखो यही, यही सेंटेंस है सेम, इसी सेंटेंस में यदि आप inversion करते हैं, देखो सेंटेंस में क्या है, so that का इस्तेमाल करेंगे हम, सॉरी such that का इस्तेमाल करेंगे हम, so that नहीं, so that भी इस्तेमाल होता है एक साथ, और इस तरीके से such that भी एक साथ इस्तेमाल होता है, such that. इसी सेंटेंस में यदि मान लो आपने such, इसी सेंटेंस को यदि आपने such से स्टार्ट कर दोगे तो हमें inversion पहले करना पड़ेगा, मतलब वॉज को यहां लिखेंगे और such वॉज हर बिहेवियर, इसके पहले जस्ट हमने यही सेंटेंस पढ़ा था। देखो अब इसमें क्या कर दिया, inversion कर दिया, तो such वॉज हर बिहेवियर, तो यहां भी हमने दैट लगाया था। क्या लगाया आपने कि that everybody, that everybody disliked her, everybody disliked her. आप इस सेंटेंस को इस तरह भी लिखते हैं। तो यहां पर आपने such को सेंटेंस के स्टार्ट में लिखा, तो आपने यहां पर क्या लगाया था, दैट लगाया था। इसी में आपने क्या कर दिया कि inversion को हटा करके हर बिहेवियर वॉच, तो आपको कहना पड़ेगा such that. क्या कहना पड़ेगा, such that. देखिए इसी तरीके से अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखो क्या कह रहा है कि she is not such a fool. अब देखो यहां such लगा दिया, अब उसके बाद आपने क्या कर दिया, इन्फिनेटिव लगा दिया। एक बात ध्यान रखना कि जब भी such लगा रखा हो और बाद में यदि मान लो आपको टू इन्फिनेटिव दे रखा हो, यदि आपने टू इन्फिनेटिव दे रखा हो, मतलब आपने टू प्लस वर्ब की कौन सी वाली फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लूरल मान लो आपने दे रखी हो, तो उस कंडीशन में आप वहाँ पर दैट का इस्तेमाल नहीं करके बल्कि आपको वहाँ पर एज का यूज करना पड़ेगा। तो such के बाद एज का इस्तेमाल उस कंडीशन में होगा जब आपने क्या कर रखा हो, आगे टू इन्फिनेटिव दे रखा हो या सीधी वर्ब मान लो आपने दे रखी हो, कोई भी सब्जेक्ट वगैरह आपने नहीं लगाया हो, ठीक है ना। तो she is not such a fool, fool आपको पता है यहाँ पे नाउन है, फूल क्या है, नाउन है, आर्टिकल आपने लगा रखा है। तो she is not such a fool as to believe that, तो कौन सा ऑप्शन रहेगा, आपने such के बाद डब्ल्यू एच वर्ड लगते नहीं है तो आपको यहाँ पर एज और दैट में से एज इस्तेमाल करना पड़ेगा, ना कि दैट। तो आपको ध्यान रखना है कि such के बाद एज उस कंडीशन में आता है जब आगे मान लो आपको टू इन्फिनेटिव दे रखा हो, आगे that clause बना के दे रखा हो, आपने सब्जेक्ट और वर्ब लगा के दे रखा हो और रिजल्ट बन रहा है आपने पहले वाले रीजन क्लोज का, तो आपको that he लगाना पड़ता है। inversion में भी आपको that he लगाना होता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखो क्या कह रहा है कि I have not met such a girl, अब डजंट लव मी। अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि डजंट लव मी। अब इस सेंटेंस के अंदर क्या है कि सब्जेक्ट कहीं भी नहीं बना हुआ, सब्जेक्ट कहीं भी नहीं। अब आप कह रहे हो such है, अब such के बाद में किसी भी तरह का डब्ल्यू एच वर्ड यूज नहीं करेंगे। अब देखो सुनने में आपको ये सही लगेगा कि I have not met such a girl who doesn't love me, सुनने को ये सही मिलेगा, लेकिन such के बाद आप डब्ल्यू एच वर्ड का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आपने वहाँ पर विच भी कट गया और हु भी कट गया। अब बात आती है कि दैट लगाएँ या आप यहाँ पर एज लगाएँ। तो I have not met such a girl that doesn't love me, that कहोगे तो उसके बाद वापस आपको सब्जेक्ट का इस्तेमाल करना पड़ जाएगा। तो आप कहना पड़े I have not such a girl as doesn't love me. इस तरीके से आगे यदि मान लो सीधी आपकी वर्ब दे रखी हो तो यहाँ पर सीधी बी वर्ब दे रखी है, उसी कंडीशन में वर्ब के साथ आपको एज का इस्तेमाल है वो यहाँ पर करना पड़ जाएगा। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। देखिए तो ये आपके कुछ क्वेश्चंस आपके देखिएगा, ठीक है ना, कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस हमने लिए हैं, एक बार देखिए मैं रिकैप करवाता हूं इनको। सबसे पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि सबसे पहली बात कि such का इस्तेमाल करते वक्त आपको क्या करना होगा, क्या करना होगा कि विच या डब्ल्यू एच वर्ड यूज नहीं, एज या दैट का इस्तेमाल करना होगा, फर्स्ट वन। सेकंड बात करनी है कि such के पहले आर्टिकल नहीं, such के आपको बाद में आर्टिकल यूज करना होगा। थर्ड वन, आपको such के such as और such that के बीच में नाउन का इस्तेमाल किया जाता है, थर्ड वन बात ध्यान रखें। फोर्थ की such के एज और such that, इन दोनों में आपस में अंतर आता है। तो such के बाद एज का इस्तेमाल कब किया जाता है, जनरली या तो इन्फिनेटिव आता है, या तो such के बाद में यदि मान लो टू इन्फिनेटिव आ रहा हो या सीधी मान लो कोई वर्ब दे रखी हो, उस कंडीशन में such के बाद एज आता है। लेकिन such के बाद में दैट तब आता है जब आगे पूरा का पूरा सब्जेक्ट और वर्ब क्लोज मान लो दे रखा हो, इस तरीके से सब्जेक्ट वर्ब का, या रीजन या रिजल्ट क्लोज आता है, उस कंडीशन में भी दैट आता है। और एक हम inversion सेंस में करते हैं कि यदि मान लो such से सेंटेंस स्टार्ट करते हैं, उस कंडीशन में आप उसमें क्या लगाते हो, दैट लगाते हो। क्लियर है, ये चीज हमने पढ़ी है। ओके, चलिए अब एग्जाम में किस तरीके से देखो क्वेश्चन अभी तक पूछे गए, ये एग्जाम्पल सेंटेंसेस थे। अब देखो क्या पूछा है आपके एग्जाम में, सेंटेंसेस को देखो डिस्कस करिएगा। देखो, he gave such a long speech but everybody felt bored. क्या गलती है इसके अंदर, देखो यहां पर आपने such लगा दिया, ओके, और बाद में क्या लगा दिया, बट लगा दिया। पहली बात तो ये कि such और conjunction जो बनता है, such के बाद कभी भी आप बट का इस्तेमाल नहीं करोगे। या तो such के बाद एज आएगा और या such के बाद दैट आएगा। लेकिन आगे क्या कर रखा है, एवरीबडी सब्जेक्ट कर दिया और फेल्ट बोर्ड यहां पर वर्ब कह दी। फील के बाद आपने पास्ट पार्टिसिपल वर्ब लगाई है, ठीक है ना। तो ऑब्वियसली यहां पर दैट का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा, एज हम यूज कर नहीं पाएंगे। तो क्या होगा, और दूसरी बात, आपने such और दैट के बीच में आपको नाउन इस्तेमाल करनी पड़ेगी। यहां पर नाउन कौन है, आपका स्पीच एक नाउन है और लॉन्ग एडजेक्टिव है जो इसको मॉडिफाई कर रहा है। लेकिन आर्टिकल किसके लिए लगाया आपने, स्पीच के लिए। क्लियर है। तो he gave such a long speech that everybody felt bored. तो गलती कहाँ है, देखो अ लॉन्ग स्पीच आपका करेक्ट है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट एवरीबडी ऑब्वियसली यहां पर बट नहीं आएगा। गलती आपके सेकंड पार्ट में जा रही है, बट की जगह आपको कहना पड़ेगा दैट एवरीबडी। क्या कहोगे, दैट एवरीबडी। क्लियर है। क्वेश्चन पूछा गया आपका SSC CGL mains 2019 के अंदर, ठीक है ना। कितना सरल और एक आसान सा रूल है, आपने यदि से सिर्फ इतना पढ़ रखा है कि such के बाद में आपको क्या डब्ल्यू एच वर्ड का इस्तेमाल नहीं करते हुए, बट का इस्तेमाल नहीं करते हुए आपको वहां पर क्या यूज करना है, एज और दैट यूज करना है। सिर्फ इतना ही याद होता तो ये क्वेश्चन आराम से याद कर सकते थे आप। बहुत ही सरल एक आसान सा रूल है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया एग्जाम में, जो क्वेश्चन पूछने का जो तरीका होता है वो काफी सरल होता है। क्लियर है ना। चलिए तो इसे सरल तरीके से पढ़िएगा, बहुत आसानी से ये चीज़ें याद रहती है, ज़्यादा इतना करने की ज़रूरत नहीं है। इनकी डीप स्टडी हम पढ़ेंगे, ये मैं केवल आपको सिर्फ इन, ये समझ लो कि मैं आपको इन रूल्स का केवल इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ, मैं रूल्स सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ, ठीक है ना। और कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस और कुछ previous year questions लेकर के हम इन्हें डिस्कस कर रहे हैं। क्लियर है ना। इनके जो डिटेल्ड स्टडी क्या है ये, ये हम आगे जो टॉपिक्स हमारे रहेंगे उनके अंदर हम उन्हें पढ़ेंगे, बहुत डीप तरीके से इसे पढ़ेंगे। क्लियर है। अभी एग्जाम्स आपके नज़दीक हैं, इनको देखते हुए हम केवल शॉर्ट में इन्हें पढ़ रहे हैं। देखो तो she behaves In a such a cordial manner that everybody admires her. पहली बात तो such और दैट का यूज देखो, such और दैट यहां पर करेक्ट कर रखा है, आगे एवरीबडी एडमायर्स हर, आगे सब्जेक्ट और वर्ब लगा के क्लोज बना रखा है, such that का नियम आपका सही हो गया। अब such और दैट के बीच में नाउन आनी चाहिए, नाउन इसमें कर दी, इसमें कोई दिक्कत नहीं। कोडियल आपने यहां पर एडजेक्टिव लगा दिया, ठीक, कोडियल और आर्टिकल आपने लगा दिया मैनर। such के आर्टिकल बाद में आता है, such के पहले आर्टिकल नहीं चलेगा। क्लियर है? कोडियल खुशनुमा होता है, कोडियल क्या होता है? खुशनुमा, ठीक है ना, कोडियल। अब आप कह रहे हैं कि she behaves in such a, अब आपने क्या कर दिया कि such के पहले भी आर्टिकल लगा दिया और बाद में भी आर्टिकल लगा दिया, तो बाद वाला आर्टिकल तो सही है, लेकिन ये फर्स्ट आर्टिकल यहां पर आपका गलत हो जाएगा। तो कौन से ऑप्शन में यहां गलती हो जाएगी? देखो यहां such अ कोडियल मैनर, ये तो करेक्ट है आपका, ठीक है, such बिहेव्स इन अ, ये गलत हो जाएगा। गलती आपके फर्स्ट पार्ट में है, स्पोर्टिंग एरर टाइप का ये क्वेश्चन आपका बना है। क्वेश्चन कब पूछा गया? SSC CGL प्री के एग्जाम में 2019, 2019 का जो लास्ट ईयर आपका पेपर हुआ था, 2019 के प्री का पेपर, उसके अंदर आपका क्वेश्चन बना। क्या बना कि आपने such के आर्टिकल पहले लगा दिया। क्लियर है? चलो ओके, यहाँ तो क्या आर्टिकल पहले और बाद में दोनों तरफ लगा के दे रखा है, तो वैसे भी आपको गलती यहाँ पहचान में आ जाती है, ठीक है ना। लेकिन यदि मान लो आपको ये आर्टिकल बाद में नहीं दे करके पहले यदि देता तो इस तरीके से एरर बनती है, तो थोड़ा पहचानने में दिक्कत होती है। क्लियर है? चलो देखो अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए, हाँ, we had never seen so strong blizzard that wind speed was 130 kilometre per hour, ठीक है ना। देखो यहां क्या कहता है, ब्लिजर्ड होता है बर्फानी तूफान होता है, जो बर्फानी, जो बर्फानी तूफान होता है, ऐसा तूफान जो बर्फीला तूफान है, बर्फानी या बर्फीला तूफान होता है, जो बर्फीला तूफान होता है उसे हम कहते हैं ब्लिजर्ड। यहां क्या कह रहा है कि we had never seen so strong blizzard. यहां देखो ब्लिजर्ड आपको पता है एक नाउन है, क्या है? नाउन, और नाउन कैसी है? अनकाउंटेबल। कैसी नाउन है? ये अनकाउंटेबल नाउन है। अब यदि आपकी अनकाउंटेबल नाउन दे रखी है और स्ट्रॉन्ग आपने एडजेक्टिव दे रखा है जो कि इसको मॉडिफाई कर रहा है, और स्ट्रॉन्ग क्या है? एडजेक्टिव है, तो आपको पता होना चाहिए कि जब नाउन दे रखी है तो so का इस्तेमाल नहीं करेंगे। so उस कंडीशन में आएगा जब अकेला एडजेक्टिव या अकेली मान लो एडवर्ब या एडजेक्टिव और एडवर्ब दे रखा हो, नाउन उसमें नहीं होनी चाहिए। नाउन आते ही आपको such लगाना पड़ेगा, वहां पर आप so का यूज नहीं कर पाओगे। तो यहां पर आपने क्या कर दिया कि so यूज कर दिया, ये गलत होगा। दूसरी बात, ब्लिजर्ड यहाँ लगा रखा है, आपने यहाँ पर सो का यूज है वो नहीं करेंगे। तो ऑब्वियसली ऑप्शन कौन सा बनेगा, देखो सो स्ट्रॉन्ग ब्लिजर्ड ये नहीं बन पाएगा यहाँ पर। Such strong a blizzard, such के आर्टिकल, एडजेक्टिव के आर्टिकल पहले रहता है, एडजेक्टिव के आर्टिकल हम बाद में नहीं लगा सकते। सो स्ट्रॉन्ग अ ब्लिजर्ड हो जाता, लेकिन आप उस वो कंडीशन में तब होता जब सो ब्लिजर्ड सो के बाद एज आता है, और वो हम कहाँ पढ़ते हैं, जो एडजेक्टिव टॉपिक के अंदर उसे पढ़ेंगे। सो एज का नियम वहां पर आर्टिकल बाद में इस्तेमाल होता है यदि नाउन आती है तो। यहाँ सच वाला ये नियम गलत हो जाएगा। सच के पहले हमें देखो इंप्रूवमेंट आपको करना पड़ेगा यहाँ पर, तो सच अ स्ट्रॉन्ग ब्लिजर्ड कौन सा ऑप्शन रहेगा यहाँ पर, आपका थर्ड ऑप्शन बनेगा कि सच अ स्ट्रॉन्ग ब्लिजर्ड। अब आपको पता होना चाहिए कि ब्लिजर्ड एक अनकाउंटेबल नाउन होती है, आर्टिकल लगना नहीं चाहिए, लेकिन यदि मान लो आपने वहां पर एडजेक्टिव लगा रखा हो उस अनकाउंटेबल नाउन से पहले, उस कंडीशन में वहां पर आप आर्टिकल लगा सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ आर्टिकल आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन आपका कौन सा बनेगा, थर्ड ऑप्शन बनेगा। सेंटेंस बनेगा we had never seen such a strong blizzard, the wind speed was 130 kilometre per hour. Clear है? बड़ा ही सरल क्वेश्चन पूछा गया आपका SSC CGL प्री के एग्जाम में 2018 के, ठीक है ना, 2018 का प्री के एग्जाम में क्वेश्चन बना आपका। देखो अगला क्वेश्चन क्या बना है, देखो रूल है हमारा सच और एज से और सच और दैट से। देखिए क्या क्वेश्चन है आपका कि his school was 7 kilometre away from his house. फिर आप कह रहे I wondered how he covered, how he covered. आपको पता होना चाहिए कि सेंटेंस के बीच में डब्ल्यू एच वर्ड आएगा तो सब्जेक्ट प्लस वर्ब का इस्तेमाल करेगा, यहाँ ये करेक्ट लिखा हुआ है। फिर आप कह रहे सो लॉन्ग डिस्टेंस, अब आपको पता है डिस्टेंस एक नाउन होती है तो सो का इस्तेमाल हमें नहीं करना पड़ेगा, हमें सच का यूज करना पड़ेगा। अब सच यूज करोगे तो क्या करोगे, सो लॉन्ग डिस्टेंस गलत हो जाएगा, इंप्रूवमेंट हमें करना पड़ेगा। सच लॉन्ग, अब सच लॉन्ग करने के लिए आर्टिकल आपको लगाना पड़ेगा, तो आपको कौन सा कहना पड़ेगा, सच अ लॉन्ग डिस्टेंस। क्या कहोगे, सच अ लॉन्ग डिस्टेंस, ठीक है। तो आप कहोगे कि his school was 7 kilometre away from his house, I wondered how he covered, ठीक है ना, such a long distance daily on foot. ध्यान रखना ऑन फुट होता है, ध्यान रखना कभी भी आप बाई फुट मत कर देना, ठीक है ना, कभी भी बाई फुट मत करना, ऑन फुट। एक तो बाई फुट करके आपको एरर देता है और एक आर्टिकल लगा के भी आपको एरर देता है, ऑन द फुट करके भी एरर देगा, ठीक है ना। तो फुट से पहले आर्टिकल भी नहीं चलेगा, ठीक है। ऑन फुट और ऑन हॉर्स बैक, आपको इस तरीके से ऑन फुट और ऑन हॉर्स बैक यदि आता है तो उस कंडीशन में आपको वहां पर आर्टिकल यूज नहीं करना है। बाई हॉर्स बैक नहीं होता, ऑन हॉर्स बैक होता है। बाई हॉर्स जरूर, बाई द हॉर्स जरूर होता है, ठीक है ना, बाई हॉर्स, ठीक है ना, on the horse, by horse दो चलता है, जबकि ऑन फुट होता है ना कि बाई फुट होता है, ठीक है ना, ये बात ध्यान रखना। ओके, तो such अ लॉन्ग डिस्टेंस कौन सा आएगा, such a long distance. Question पूछा गया आपका SSC CGL 2018 के एग्जाम के प्री के पेपर में। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्या लिखा हुआ है देखिए, there was a time when it was fashionable to have a dainty dog, ठीक है ना, डेंटी मतलब सुंदर, छोटे छोटे सुंदर जो होते हैं, ठीक है ना, छोटे व सुंदर नाजुक जो होते हैं ना, उसे डेंटी कहते हैं। डेंटी दिखने में थोड़ा अच्छा दिखे उसे कहते हैं dainty. Dainty dog like as the poodles और any other tiny creature as a pop, as a pet. तो क्या कह रहे हो यहाँ सेंटेंस के अंदर, देखो पहली बात तो लाइक एज का इस्तेमाल कभी नहीं होता। आप कभी भी इस तरह लाइक और एज का इस्तेमाल जब भी एग्जाम में आता है तो गलत हो जाएगा, आपको such as लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा, such as. तो एक तो लाइक एज यहां पर गलत हो जाएगा, आपको लाइक की बजाय आपको यहां पे such as तो कहना ही पड़ेगा। अब देखो, अब आपने कह दिया such as the poodles, ठीक है ना। अब पुडल्स क्या होता है, पुडल क्या होता है, पुडल छोटा जो घुंघराले बालों वाला जो कुत्ता होता है ना, घुंघराले बालों वाला छोटा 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 जो कुत्ता होता है, घुंघराले बालों वाला कुत्ता आप कह सकते हो, छोटा जो पप्पी जो होता है छोटा, आप कह सकते हो घुंघराले बालों वाला, ठीक है ना, बालों वाला कुत्ता। तो छोटा जो पिल्ला होता है घुंघराले बालों वाला पुडल्स। देखो अब इसमें क्या करना पड़ेगा, देखो लाइक एज तो पहला गलत हो गया आपका, यहां पर इंप्रूवमेंट आपको करना पड़ेगा। अब आप कह रहे हो कि such as अ पुडल, अब such as अ पुडल कहोगे या मच लाइक तो कह नहीं सकते, ये तो गलत हो गया। तो ऑप्शन कौन सा बनेगा, बी ऑप्शन बन जाएगा, ठीक है। अब देखो सेंटेंस ऐसे होता है, यदि यहां देखो यहां पर डॉग आपका सिंगुलर कर रखा है तो पुडल्स हम प्लूरल भी नहीं करेंगे, हमें सिंगुलर कहना पड़ेगा। तो आपको कहना पड़ेगा such as अ पुडल, क्या कहोगे, such as. तो यहां लाइक एज की बजाय आपको यूज करना पड़ेगा such as, ठीक है ना। क्वेश्चन पूछा गया SSC CGL mains 2000 18 के अंदर। देखो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ठीक है ना। तो चलिए, तो इस रूल से आपको ध्यान रखना है कि पहली बात तो आपको ध्यान रखना है कि such जब भी यूज करोगे, फर्स्ट पॉइंट आपको याद रखना। देखो जब भी कभी रूल बनाते हो या इसको पढ़ते हो तो अच्छे से नोट्स बनाओ इसके और टिप्स पर इन्हें याद करो। पहले सीरीज में फटाफट इस तरीके से आपको लिखना है कि such के बाद में आपको डब्ल्यू एच वर्ड यूज नहीं करके आपको दैट का यूज करना है या एज का यूज करना है, पहला रूल। सेकेंड रूल आपको ध्यान रखना है कि such के आर्टिकल पहले नहीं बल्कि such के आर्टिकल बाद में लगाना है, सेकेंड रूल। तीसरा रूल आपको ये याद रखना है कि such से जब आप सेंटेंस स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना, तो उस कंडीशन में आपको उसमें inversion करना है, तीसरा रूल। और यदि मान लो उसमें inversion कर रखा है तो आगे हमें वहां पर एज का यूज नहीं करते हुए हमें दैट का यूज करना है, ठीक है। सेकंड, फिर आपका फोर्थ रूल कि आपको such के बाद में दैट का इस्तेमाल करना है यदि आगे सब्जेक्ट और वर्ब लगा के आगे कोई क्लॉज दे रखा हो, मतलब रीजन क्लॉज और रिजल्ट क्लॉज दे रखा हो तो आपको वहां पर दैट का यूज करना है, ठीक है ना। अगला एक रूल आपका बनता है कि such के बाद में यदि मान लो आगे यदि ब्लैंक के बाद में टू इन्फिनेटिव दे रखा हो उस तरीके या सीधी मान लो कोई वर्ब दे रखी हो, उस कंडीशन में आपको वहां पर एज का यूज करना है। क्लियर है। फिर आपको यह भी ध्यान रखना है कि कभी लाइक और एज का यूज साथ में नहीं करना है, उस कंडीशन में आपको such as का यूज करना है यदि आगे कोई नाउन दे रखी हो, ठीक है ना। नाउन नहीं है तो वहां पर सो सो so that लग जाएगा, ठीक है ना। चलिए देखो इसी तरीके से हम आगे बढ़ते हैं। देखो तो ये आपका रूल था such का। अब बात आती है कि such के बीच में और सो के बीच में क्या अंतर होता है। देखें बहुत ही इंटरेस्टिंग आपका पार्ट है ये, देखो ध्यान रखना। देखो एक तो होता है आपका so that, एक तो होता है क्या so that, और एक होता है such that. So that और एक होता है such that. इन दोनों में अंतर समझिएगा। देखो क्या अंतर है so that और such that. Such that का तो अभी हमने पढ़ा कि such that में बीच में क्या आएगा, नाउन आएगा। क्या आएगा, नाउन। तो नाउन आना जरूरी है तभी हम क्या लगाते हैं, such that लगाते हैं, ठीक है। नाउन हो सकता है या क्या हो सकता है, इस तरीके से आपको आर्टिकल दे करके आपको इस तरीके से एडजेक्टिव दे सकता है और बाद में आपको नाउन दे सकता है, इस तरीके से भी कॉम्बिनेशन बन सकता है। या आपको एडजेक्टिव दे करके आपको यहाँ पर एडवर्ब दे सकता है, फिर आपको वहां पे एडजेक्टिव दे सकता है, लेकिन बाद में नाउन जरूर देगा, ठीक है ना। तो ये यदि कॉम्बिनेशन होते हैं तब तो हम लगाते हैं such that. देखो पहली बात तो यहाँ के such that के बीच में नाउन जरूरी होता है, तो नाउन अकेला भी आ सकता है, नाउन किसी एडजेक्टिव के साथ भी आ सकता है और नाउन किसी एडवर्ब और एडजेक्टिव के साथ भी आ सकता है, ठीक है ना। जैसे आपने यदि ऐसे बोला आपने ऐसे बोला कि आप इस तरह कह सकते हो जैसे such अ गर्ल भी कह सकते हो, such अ गर्ल भी हो सकता है, such अ ब्यूटीफुल गर्ल भी हो सकता है, एडजेक्टिव लग गया। और आप इस तरह एडवर्ब भी लगा सकते हो, such a very beautiful girl, इस तरीके से भी आप उसमें यूज कर सकते हो गर्ल, ठीक है ना। आगे तो इनमें क्या लगा देंगे, दैट लगा देंगे। क्लियर है? तो आप यहाँ सीधे अकेली नाउन भी रख सकते थे, एडजेक्टिव प्लस नाउन भी हो सकता था और एडवर्ब एडजेक्टिव प्लस नाउन भी हो सकता था। तो उस कंडीशन में आप वहां पर such लगाते हैं। एक बात आती है so की। अब so कब लगाते हैं? जब नाउन नहीं होती है। so कब लगाओगे? जब नाउन नहीं होगी। आपको यहां पे बीच में क्या आना चाहिए? एडजेक्टिव या क्या आनी चाहिए? एडवर्ब आनी चाहिए, या एडजेक्टिव और एडवर्ब एक साथ आ जाए। या तो क्या आएगा एडजेक्टिव या एडवर्ब, और या क्या आ जाएगा एडवर्ब प्लस एडजेक्टिव आना चाहिए, ठीक है ना। नाउन नहीं हो सकता, क्या नहीं होगा? नाउन। यदि नाउन बीच में है तो फिर such that आपको लगाना पड़ जाएगा। क्लियर है? तो ध्यान रखना, यदि मान लो एडजेक्टिव दे रखा हो अकेला, या अकेली एडवर्ब दे रखी हो, या एडजेक्टिव और एडवर्ब दोनों दे रखे हो, तो आपको so that use करना है। और such that तब यूज करना है जब आपने अकेली नाउन दे रखी हो, या एडजेक्टिव प्लस नाउन दे रखी हो, या एडवर्ब एडजेक्टिव प्लस नाउन दे रखी हो, उस कंडीशन में आपको such यूज करना है। क्लियर है? चलो देखते हैं कुछ क्वेश्चंस की ओर। देखो इस क्वेश्चन को देखिए क्या कह रहा है सेंटेंस के अंदर, यहां सेंटेंस को देखना। देखो इन क्वेश्चन की ओर थोड़ा सा हम बाद में आते हैं, पहले कुछ एग्जाम्पल और हम पहले आगे बढ़ते हैं। देखो इस सेंटेंस को देखना एक बार, इसको देखो क्या कह रहा है कि she is weak that she can not walk for a while. आप कह रहे कि वो इतनी ज्यादा कमजोर हैं कि वो आगे वॉक थोड़ी देर के लिए भी आगे वॉक नहीं कर सकती। अब आगे आपने that clause लगाया, दैट लगा के आगे आपने पूरा का पूरा क्लोज लगाया है। अब that clause कभी भी टू के साथ नहीं लगता, टू के साथ आपको टू इन, टू इन्फिनेटिव आपको लगाना पड़ता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे गलत हो गया। सेकंड बात यहाँ पे देखो कि यहाँ क्या कर रखा है, वीक अकेला एडजेक्टिव लगा रखा है। यदि यहाँ पर नाउन यदि होता तो हम such लगा देते, नाउन है नहीं तो हम यहाँ पर such का इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्लियर है? अब आ गया क्या कि एज भी कहोगे तो एज that का कोई सेंस आपका होता नहीं है, ये यहाँ गलत हो जाएगा। तो ऑब्वियसली क्या कहना पड़ेगा, सो वीक आपको कहना पड़ेगा, है ना। इजी, देखो कितना आसान है आपका। देखो तो यहाँ क्या यूज करना पड़ेगा, so यूज करना पड़ेगा, और क्या आएगा, so that. क्या यूज करोगे, so that. क्लियर है?
आपका एग्जाम्पल सेंटेंस है ये। अगले क्वेश्चन की ओर पढ़ते हैं, देखो क्या कह रहा है कि he laughs loudly that it disturbs the whole class. देखो आगे आपने दैट लगा करके एक क्लोज बना रखा है। अब यदि आगे that close बना रखा है तो यहां पर देखिएगा, यहां क्या कर दिया कि लाफ्स लाउडली, ये लाउडली किसको मॉडिफाई कर रहा है, लाफ को। तो अकेली एडवर्ब है ये, क्या है ये, एडवर्ब है। अब यदि अकेली एडवर्ब आपने लगा दी तो दूसरी बात यहां पे देखो क्या होगा, अकेले एडवर्ब है तो such का इस्तेमाल हम यहां पर नहीं कर सकते। such का इस्तेमाल उसी कंडीशन में होगा जब नाउन होगी। नाउन यहां पे दे नहीं रखी है, such आएगा नहीं। टू का इस्तेमाल हम आगे टू इन्फिनेटिव होता है उस कंडीशन में इस्तेमाल करते हैं, तो टू प्लस टू इन्फिनेटिव आता है। ओके, एज के साथ आप that use करते नहीं है तो बचा कौन यहाँ पर, सो। तो यहां भी आपको क्या कहना पड़ेगा, ही लाफ्स सो लाउडली, क्या कहोगे, सो लाउडली that. तो so that लगाओगे तो बीच में एडजेक्टिव या एडवर्ब आएगी, ठीक है ना, या एडजेक्टिव और एडवर्ब दोनों आ सकते हैं साथ में, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। चलिए इसी तरीके से देखो, अब देखो तो ये ये दो सेंस तो आपको समझ में आ गया कि सो और दैट के बीच में एडजेक्टिव या एडवर्ब आता है। नाउन आ गई तो such आ जाएगा, नाउन आ गई तो क्या आएगा, such that का इस्तेमाल आपको वहां पे करना पड़ेगा। सो एज का नियम जो होता है वो हम पढ़ेंगे एडजेक्टिव के टॉपिक में। सो एज आपके एडजेक्टिव पार्ट का होता है, एज एज और सो एज का नियम है वो एडजेक्टिव पार्ट में, ठीक है। चलिए तो यहाँ है so that का नियम, ठीक है। देखो अब एक बात आती है यहाँ पर टू की, ये क्या है देखो यहाँ समझना, ये वाला जो रूल आपका बनता है इस रूल के बारे में थोड़ा सा समझना। देखो क्या होता है, एक आपका होता है टू प्लस टू इन्फिनेटिव, एक तो होता है टू, टू जब आता है तो टू के बाद में क्या होता है, टू इन्फिनेटिव का इस्तेमाल होता है। टू प्लस वर्ब की कौन सी वाली फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल होता है। टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो टू इन्फिनेटिव कहलाता है। तो टू प्लस टू इन्फिनेटिव होता है, टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। और यदि मान लो आपने इसी कंडीशन में सो लिख दिया तो सो के बाद आपको वहां पे दैट लगाना है और दैट का जो क्लोज आएगा, क्या आएगा, that close आएगा, आपको that close का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यदि आगे that close लगा रखा है उस कंडीशन में सो आएगा, और आगे यदि टू इन्फिनेटिव दे रखा है तो उस कंडीशन में टू आता है। क्लियर है ना। यदि सेंटेंस सेम ही होता है उसी सेंटेंस को लिखने का तरीका आपका अलग अलग होता है। जैसे देखो आपने सेंटेंस कह दिया कि she is too old. अब टू ओल्ड कह दिया तो टू लिव अलोन आपको कहना पड़ेगा, टू लिव अलोन। अब इस सेंटेंस को देखो, क्या किया है आपने, यहां पर टू कह दिया तो आगे क्या कर दिया, टू इन्फिनेटिव का इस्तेमाल करेंगे। टू प्लस टू इन्फिनेटिव, आपको पता है कि टू एक नेगेटिव वर्ड होता है, तो इस सेंटेंस का अर्थ जो मीनिंग है वो आपका नेगेटिव होगा कि she is too old to live alone. इसका मतलब होता है कि वो इतनी ज़्यादा बूढ़ी है कि वो अकेले नहीं रह सकती, कि वो इतनी ज़्यादा बूढ़ी है कि वो अकेले नहीं रह सकती, ठीक है ना। इसी सेंटेंस को आप सो से कह सकते हो। इसको सो से कैसे कह सकते हैं, आपको सेंटेंस कहना पड़ेगा कि शी इज सो ओल्ड। अब such ओल्ड कह नहीं सकते क्योंकि आगे नाउन नहीं है, नाउन होता तो हम such ओल्ड कह देते। तो शी इज सो ओल्ड, अब आगे आपको क्या करना पड़ेगा, क्लोज लगाना पड़ेगा दैट। अब आपको देखो सेंटेंस इसका मीनिंग कैसा है, नेगेटिव मीनिंग है कि वो इतनी ज्यादा बुढ़ी है कि वो अकेले नहीं रह सकती। जब आप इसी सेंटेंस को आप कन्वर्ट करते हो दूसरे सेंटेंस में तो उसका मीनिंग सेम होना चाहिए। तो so that से सेंटेंस लिखोगे तो मीनिंग यही होना चाहिए कि वो इतनी ज़्यादा बुढ़ी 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 है कि अकेले नहीं रह सकती। तो आपको कहना पड़ेगा कि she is so old that she can not live alone. क्या कहोगे, she can not live alone, she can not live alone. तो यहां पर आगे क्या कर दिया आपने, दैट क्लोज बना दिया, आपने दैट लगा दिया और दैट के बाद सब्जेक्ट प्लस आपने वर्ब लिख दी। कैन नॉट ध्यान रखना एक साथ ही लिखा जाता है, आप कभी भी इंग्लिश में कैन नॉट को इस तरह नहीं लिख सकते। या तो आपको कैन नॉट दोनों एन साथ में लिखिए या आप उसमें कैंट लगा दीजिए, इन दो तरीके से लिखा जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक चीज समझिएगा, इस इन दोनों आप सेंटेंस में क्या करना है, टू जब लगाओगे तो उसके बाद आपको टू इन्फिनेटिव लगाना पड़ता है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। इसी सेंटेंस को यदि आपको पॉजिटिव वे में लिखना हो उस कंडीशन में आपको सो लगाना है और सो के बाद आपको दैट क्लोज लगाना है। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ पे आपने सेंटेंस कहा कि she is too old to live alone, कि वो इतनी ज़्यादा बुढ़ी है कि वो अकेले नहीं रह सकती। इसी सेंटेंस को आप ऐसे कह सकते हो कि she is so old that she can not live alone. Clear है? इस तरह आरपीएससी के एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं कि आप सेंटेंस को कन्वर्ट करवाने की कोशिश करता है कि आप इस नेगेटिव सेंटेंस को पॉजिटिव में या पॉजिटिव सेंटेंस को नेगेटिव में चेंज करें। उस कंडीशन में टू प्लस टू इन्फिनिटिव वाले सेंटेंस को so that में इस तरीके से कन्वर्ट किया जाता है और ऐसे लिखा जाता है इसको। क्लियर है? चलो, अब ये जो आपके दो क्वेश्चन हैं इन क्वेश्चंस को आप करें। देखो।
क्या क्वेश्चन है आपके, देखो फर्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है आपसे, बड़ा अच्छा सेंटेंस है। देखो I told the teacher, told the teacher, told के बाद टू आता नहीं है, इसने नहीं लिखा, ठीक है। दैट आपने लिखा that the question was too difficult that I could not answer it. यहां पर that clause लगा दिया और आगे सब्जेक्ट प्लस आपने क्या आगे वर्ब लगा दिया, मीन्स आगे पूरा का पूरा आपने क्लॉज लगा दिया। तो अब हमारे पास दो चॉइस हैं, एक तो ये करें हम कि यहां पर या तो हम टू की जगह सो लगा दें, क्योंकि आगे that clause बन रहा है, तो या तो हम इसकी जगह सो लिखें और सेंटेंस बन जाएगा I told the teacher that the question was so difficult, sorry यहां वॉज की जगह नहीं बल्कि हमें टू की जगह हम क्या लगाएं, सो लगाएं, इस टू की जगह हम सो लगाएं, या तो हम इस तरह यहां सो को यूज कर दीजिएगा, और या क्या करिएगा कि यहां that clause को हटाकर आप सीधा कह सकते हैं टू आंसर it, ऐसा भी तो कह सकते हैं आप। इस तरीके से भी इस पूरे पूरे क्लोज को हटा करके आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं टू आंसर it. क्या कह सकते हैं, टू आंसर it, ऐसे भी कहा जा सकता था। मतलब इस सेंटेंस को ऐसे भी कह सकते हो कि I told the teacher that the question was too difficult to answer it, ऐसे भी हो सकता था, ठीक है ना, या टू बी आंसर्ड ऐसे भी कह सकते थे, ठीक है ना, too difficult to be answered passive voice में भी बन सकता था, आप पैसिव वॉइस में भी ऐसे बना सकते थे टू बी आंसर्ड, इस तरीके से भी आप इस क्वेश्चन को इस तरह बना सकते थे, आप इट लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पैसिव वॉइस बन जाएगा। लेकिन क्या होता है कि इधर आप पूरा का पूरा क्लोज चेंज कर रहे हो और उधर आप केवल एक वर्ड चेंज कर रहे हो कि टू की जगह आप सो लगाएं। तो ध्यान रखना ऐसी कंडीशन में कभी भी आप इस तरह यहां पर आप आ, क्या चेंजेस नहीं कर पाओगे, इतने सारे चेंज आप करके आप इसे कन्वर्ट नहीं करोगे। क्या होगा ऐसे सेंटेंस में, ऐसे सेंटेंस में ध्यान रखना कि हमेशा ये that clause है वो आपका सही मान लिया जाएगा। तो that clause यहाँ पे सही होगा और आपको जो करेक्शन है वो क्या करना पड़ेगा कि इसी that clause को देखते हुए आपको यहाँ टू डिफिकल्ट की बजाय आपको कहना पड़ेगा सो डिफिकल्ट। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन क्या कहता है देखो कि I was too tired that I could not walk another mile with them. तो क्या कह रहे हो यहां पर सेंटेंस में, आगे that plus आपने क्लोज लगा दिया, तो यहां तो आप वैसे भी चेंज नहीं कर पाओगे। यहां क्यों चेंज नहीं होगा, क्योंकि यहां तो आपने यदि मान लो इस क्लोज को आप टू प्लस वॉक लिखोगे तो आप ये दैट को हटाना वैसे भी पड़ेगा, तो दो अलग अलग पार्ट में कर दिया तो ये तो वैसे भी चेंज नहीं होगा, तो इसमें तो हमें क्या करना पड़ेगा, सो लगाना ही पड़ेगा कि I was so tired that I could not walk another mile with them.
क्लियर है? ठीक है ना, बहुत ही आसान और एक सरल सा आपका रूल यहाँ पर है। क्लियर है? ओके, तो यहाँ पे जो सेंटेंस आपके बन रहे थे, अंतर हमने पढ़ा है किसके बीच में, so that के बीच में और आपके किसके बीच में, such और दैट के बीच में। तो ध्यान रखना, such और दैट जब आता है तो बीच में नाउन का इस्तेमाल होता है, और so और दैट आता है तो या तो एडजेक्टिव आता है या एडवर्ब आती है, या एडजेक्टिव और एडवर्ब आपका दोनों वहां पर इस्तेमाल होते हैं। क्लियर है? चलो किस तरह एग्जाम में क्वेश्चन बने हैं देखिएगा। इन क्वेश्चन को देखें, इस क्वेश्चन को देखो, बहुत इजी है क्वेश्चंस, ये बहुत इजी हैं। देखो, everything happened so quickly, she felt dazed. देखो क्या आना चाहिए, एवरीथिंग हैपेंड सो क्विकली। अब यहां पर क्या कर दिया, so लगा रखा है और so के बाद आपने एडवर्ब लगा रखी है। नाउन तो किसी तरह की है नहीं, और such हमारे यहाँ पे हम वैसे भी नहीं लगा सकते क्योंकि आपने so तो लगा ही रखा है, ठीक है ना। अब so के बाद क्या आता है, या तो एज आता है या दैट आता है। सिंस हम लगा नहीं सकते, then हम लगा नहीं सकते, टी एच ई एन तो किसी भी किसी के साथ भी पेयर नहीं बनेगा, तो क्या आएगा, दैट आएगा। कितना आसान क्वेश्चन था, आपको so that लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो everything happened so quickly that she felt dazed, ठीक है ना। क्वेश्चन पूछा गया SSC CGL mains exam 2019, जो पिछला ही आपका लास्ट जो पेपर आपका हुआ है उसी के अंदर ये क्वेश्चन आपका पूछा गया। क्लियर है? चलिए चलिए, हाँ, तो क्या बनेगा यहाँ पर, किसी फेल्ट डेज्ड। डेज्ड चकित होना होता है, कंफ्यूज्ड होना, आप कंफ्यूज्ड रख सकते हो, कहते हैं ना किम कर्तव्य विमूढ़ होना, कंफ्यूज्ड होना, ठीक है ना। तो एवरीथिंग डेज्ड, तो दैट लगाना, so that आपको यूज करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलो। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कहता है, the song was so moving as all eyes became wet. क्या होना चाहिए यहां पर, देखो यहां पर सेंटेंस में आपने क्या कर दिया, so लगा दिया, और आगे क्या कर रखा है, that close बना रखा है। देखो ऑल आईज आपने सब्जेक्ट लगा दिया, आगे वर्ब लगा दिया, ठीक है ना, और ये तो आपका एडजेक्टिव है जो ऑल आईज को मॉडिफाई कर रहा है।
तो अब आपके the song was so moving, अब यहाँ पर एज आप इस्तेमाल नहीं करोगे, आपको आगे क्लोज लगा रखा है तो दैट आप यूज करिए। और ये रीजन है आपका और ये रिजल्ट है, यहाँ पर ये रीजन है और यहाँ पर ये क्या है, ये रिजल्ट है। जब भी रीजन और रिजल्ट की बात आती है तो आपको so that का यूज करना होगा, ठीक है ना। तो the song was so moving नहीं, so moving that all eyes became wet. तो यहाँ पर दैट का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, आप डब्ल्यू एच वर्ड यूज आप कर नहीं सकते, आपको सब्स्टिट्यूशन को रिक्वायर्ड है, आपको रखना पड़ेगा, आपको यहाँ पे लगाना पड़ेगा दैट। क्या लगाओगे? दैट आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो आप कह रहे हो the song was so moving, या सो मूविंग का मतलब चलते रहने के अर्थ में नहीं है, ठीक है ना। यहाँ इसका मतलब होगा जो जो है कैसा, जो हृदय को लगने वाला जो सेंटेंस है, जो हृदय स्पर्शी आप कह सकते हो, ठीक है ना। आपका जो सेंटेंस है कैसा है, हृदय, हृदय स्पर्शी, दिल को छूने वाला आप कह सकते हो, मूविंग दिल छूने वाला ऐसे कह सकते हो, दिल को छूने वाला। गाना काफी दिल को छूने वाला था, ठीक है ना। गाना है वो दिल को छूने वाला था, इसलिए सब लोगों की आंखें हैं वो भर आई, ऑल आईज बिकेम वेट, ठीक है ना। तो दैट, तो क्या कहोगे, so that, क्या लगाओगे, so that. आगे क्लोज लगा रखा है, रीजन है कि गाना दिल छूने वाला था और रिजल्ट क्या था कि सबकी आंखें भर आई, ठीक है ना। क्वेश्चन पूछा गया SSC CGL mains 2019 जो लास्ट ही पेपर हुआ है आपका। हाँ, अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखो क्या लिखा हुआ है कि each dancer performed very well, very well that, अब वेरी और दैट का यूज नहीं होगा, वेरी that का इस्तेमाल नहीं होगा। अब वेल भी यहां पर क्या है, एक एडवर्ब का इस्तेमाल किया है जो किसको मॉडिफाई करेगी, वेल यहां परफॉर्म्ड को मॉडिफाई कर रही है, तो सो वेल that नहीं आएगा। अब यदि एडजेक्टिव है, such लगा नहीं सकते, such कब लगाएंगे, यदि यहां पे नाउन होता तो ऑब्वियसली कहना पड़ेगा सो वेल that, ठीक है ना। क्या होना चाहिए था, such वेल that नहीं कर सकते, such के साथ में नाउन आना जरूरी था। सो वेल that होगा, सही है, इंप्रूवमेंट आपको करना पड़ेगा, और such और वेरी वेल दोनों साथ में आएंगे नहीं, तो ऑप्शन कौन सा बनेगा, सेकंड बनेगा कि सो वेल that, ठीक है ना। बीच में एडवर्ब आ रही है तो such that इस्तेमाल नहीं करेंगे, हमें so that use करना पड़ेगा। तो each dancer performed so well that it was difficult to जज who the best was, ठीक है ना। क्वेश्चन पूछा गया आपका SSC CGL प्री के एग्जाम में 2018 के अंदर। क्लियर है? चलो, बहुत आसान क्वेश्चंस आपके बनते हैं, बहुत सरल क्वेश्चंस है, आपको बेसिक रूल पता होना चाहिए, ये बिल्कुल आपके टिप्स पर होने चाहिए, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखो क्या है आपका, तो ये जो रूल था आपका so that और किसका था, such that का, ठीक है। so that और such that कैसे याद रखोगे कि सो और दैट का इस्तेमाल तब होगा जब बीच में एडजेक्टिव या एडवर्ब आता है या एडजेक्टिव और एडवर्ब आपके दोनों आते हैं, ठीक है ना। और such और दैट का इस्तेमाल तब होता है जब बीच में नाउन आती है या एडजेक्टिव प्लस नाउन आती है या एडवर्ब एडजेक्टिव प्लस नाउन आती है। तो नाउन आना जरूरी है, तब हम such that का इस्तेमाल है वो करते हैं। क्लियर है? चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट रूल की ओर। चलें नेक्स्ट रूल देखो, बहुत आसान है, ठीक है ना, बहुत आसान है, इजी है। मैं एक दो दिन में ही आपके स्टार्ट करवाने वाला हूं। जो आपके एग्जाम अभी जो आ रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग हम क्रैश कोर्स है वो स्टार्ट कर देंगे। अभी जो 25 क्वेश्चंस है वो पर डे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। पर डे के हिसाब से मैं रेगुलर आपको वीडियो है वो अपलोड कर दूंगा, ठीक है ना। ओके चलिए, ओके। और इस पर के आपने यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, और यदि आपको लगता है कि ये यूज़फुल है, ठीक है ना, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर इसको जरूर करें। क्लियर है? ओके चलो, हाँ अगला रूल देखिए क्या है। एक रूल देखो आपका अभी तक हमने पढ़ा है क्या, अभी तक पढ़ा है हमने such that और such as, और एक हमने पढ़ा है सो एज और so that. सो एज का रूल अभी नहीं पढ़ा, सो और दैट का रूल हमने पढ़ा है, ठीक है। एक क्या होता है, जिस तरीके से हमने such that लगाया वैसे एक so that होता है। so that एक रीजन के अर्थ में इस्तेमाल होता है, so that, ठीक है ना। so that इसका मीनिंग हम ताकि के अर्थ में देते हैं कि ताकि ऐसा होगा, ठीक है ना। एक क्वेश्चन देखो बना है, देखो एक क्वेश्चन क्या था, इस रूल को हम डिटेल में बाद में और भी पढ़ेंगे। एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखो क्या क्वेश्चन था कि they even tried to smuggle bits of jazz into serious music as that the composer could somehow survive. देखो यहां पर क्या कहते हैं, एज that, कभी भी एज that का यूज साथ में नहीं होता, या तो होता है such that और या होता है so that. देखो such that का इस्तेमाल यहां पर हम नहीं कर पाएंगे, तो यहां पर एज that आपका गलत हो गया, आपको so that कहना पड़ेगा ताकि, ठीक है ना, so that. क्या कहोगे कि they even try to smuggle bits of jazz into serious music so that the composer could somehow survive. Question पूछा गया SSC CGL mains के एग्जाम में 2017 के अर्थ में। तो इस तरह एज that नहीं, एक तो आपको ध्यान रखना इस तरीके से आपको दे देगा, आप तो सिंपल वे में ध्यान रखना कि एज that लगा के दे सकता है या आपको लाइक एज लगा के दे सकता है, लाइक एज इस तरह ये लगा के दे सकता है। तो ध्यान रखना ए ये गलत होते हैं, एज that की बजाय आपको कहना है so that या such that, या तो so that use करिए या आप such that use करिए, ठीक है ना। और इस तरीके से लाइक एज नहीं होता, आपको such as यूज करना है। क्या यूज करोगे? such as यूज करना है, ठीक है ना। इस तरह का रूल आपको ये याद में रखना है। ओके, अब बात आती है किसकी, टू प्लस टू इन्फिनेटिव की और आपका so enough plus to infinitive में क्या अंतर होता है। देखो समझते हैं, देखो अगला रूल क्या है। देखो देखो एक क्वेश्चन आपका बंद, अभी अभी हमने पढ़ा था, अभी अभी हमने पढ़ा कि एक टू होता है, टू प्लस कभी भी that clause का इस्तेमाल नहीं होता। टू प्लस आपको टू इन्फिनेटिव का यूज करना है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करना है, टू इन्फिनेटिव का इस्तेमाल होता है, ठीक है। दूसरी बात यह कि टू आपका खुद नेगेटिव होता है, टू खुद नेगेटिव होता है, तो टू के साथ कभी भी आपको नॉट का यूज नहीं करना है। किसका यूज नहीं करोगे? नॉट का यूज नहीं करोगे। इसी तरीके से टू का जब यूज करते हो तो उसके बाद इस तरीके से समथिंग वगैरह का यूज नहीं करेंगे, समथिंग यूज नहीं करेंगे आप। समथिंग की बगैर आपको क्या यूज करना है? एनीथिंग का इस्तेमाल करना है। क्या यूज करोगे? एनीथिंग, क्योंकि टू आपका खुद ही वर्ड कैसा है? नेगेटिव है। तो टू जब लगाते हो इस तरीके समथिंग, या मान लो आपको सम लगा दिया तो सम इस्तेमाल की बजाय आपको वहां पर एनी का इस्तेमाल करें। तो एक तो आपको ये ध्यान रखना है कि टू लगाते हो तो प्लस टू इन्फिनेटिव का इस्तेमाल करना है और आगे टू के साथ में नोट का इस्तेमाल नहीं करोगे, और सम की बजाय आपको एनी का यूज करना है, समथिंग की बजाय आपको एनीथिंग का यूज करना है। क्लियर है? तो टू प्लस टू इन्फिनेटिव और सेंटेंस आपका नेगेटिव मीनिंग देगा, ठीक है ना। इनफ होता है वो पॉजिटिव मीनिंग देता है, टू आपका नेगेटिव मीनिंग देता है। इसी को यदि हम सो से कहते हैं तो वो सो प्लस that clause बन जाता है। सो प्लस क्या बनेगा? That clause बनता है। क्लियर है? चलो कंपैरिजन हमने पढ़ा था अभी कि she is too old to live alone, उसको हमने पढ़ा था कि she is so old to live that she can not live alone, ठीक है ना। देखो चलो क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। देखो कि she is old to live alone, अब ये भी हमने सेंटेंस पढ़ा। देखो अब आगे क्या कह रखा है सेंटेंस में कि टू लिव अलोन कह रखा है। अब टू लिव आ गया, अब टू लिव आ गया तो ये टू लिव किसके साथ, कि मच के साथ तो आप इन्फिनेटिव इस तरह लगाते नहीं हो, सो के साथ इन्फिनेटिव नहीं लगता, that clause लगता है, ये गलत हो गया। अब बात आ गई कि too old to live alone कहोगे या enough old to live alone कहोगे। देखो इनफ का यूज और टू का यूज दोनों सही होते हैं, लेकिन इनफ का यूज के कब करते हैं, किसी एडजेक्टिव के या किसी एडवर्ब के बाद में होता है, या ओल्ड इनफ, या यदि मान लो आप कह देते क्या या तो ओल्ड इनफ इस तरीके से, या कोई मान लो एडवर्ब होती है तो एडवर्ब के बाद या किसी एडजेक्टिव के इनफ का यूज हम बाद में करते हैं, ना कि उसके पहले करते हैं। और enough plus to infinitive positive sense में होता है, सेंटेंस ये आपका नेगेटिव मीनिंग दे रहा है, तो आपको यहाँ पर इनफ की बजाय आपको टू का यूज करना पड़ेगा। तो सेंटेंस बनेगा कि she is too old to live alone. इसका मतलब होगा कि वो इतनी ज़्यादा बुढ़ी हैं कि वो अकेली नहीं रह सकती। इस सेंटेंस को सो से लिखना चाहते तो सेंटेंस बन जाता कि she is so old that she can not live alone, that she can not live alone. ये इस सेंटेंस का आप so that से बन जाता लिव अलोन। तो सो कहोगे तो आगे that clause बन जाएगा, ठीक है ना। सेंटेंस आपका दोनों सिमिलर बनते हैं। इनफ का यूज हम बाद में करते हैं, पॉजिटिव सेंस में करते हैं। देखो इस सेंटेंस को देखना क्या कह रहा है कि she was too startled at first saying something but finally she blurted out the truth. ठीक है ना, बताइए देखो क्या होना चाहिए इसमें, बताइए। देखिए सॉरी समझे, देखो इस सेंटेंस को समझिए। देखो एक तो क्या कर रखा है आपका, स्टार्टल्ड आपने किया हुआ है, आप कह रहे हो कि शी वॉज टू स्टार्टल्ड। अब स्टार्टल्ड तो एडजेक्टिव है आपका एट फर्स्ट, फिर आपने कह दिया कि सेइंग समथिंग। पहली बात तो यहां ध्यान देना कि टू लगा रखा है तो टू के बाद में टू इन्फिनेटिव लगाना पड़ेगा, तो ये तो बेर इन्फिनेटिव है, ये तो आएगा नहीं आपका यहाँ पर, और समथिंग भी आएगा नहीं यहाँ पर क्योंकि आपको एनीथिंग कहना पड़ेगा। सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड है, सब्स्टिट्यूशन आपको यहाँ पे करना पड़ेगा। फिर बात करें सेइंग, तो आपका जिरंड है, सेइंग एनीथिंग जिरंड आप यहाँ इस्तेमाल नहीं कर पाओगे, तो टू सी टू से एनीथिंग, तो क्या कहोगे, she was too startled at first. आप स्टार्टल्ड बहुत चक्का रहना होता है, स्टार्टल्ड क्या होता है, बहुत चक्का रहना, अचंभित रहना, बहुत चक्का रहना, इस अर्थ में आप कह रहे हैं, ठीक है ना, या चकित कह सकते हो, भौचक्का रहा हुआ या चकित कह सकते हो, ठीक है, भौचक्का या चकित एडजेक्टिव है ये, एडजेक्टिव सेंस में वर्ब की थर्ड फॉर्म आपका पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव बना हुआ है कि she was too startled at first, ठीक है ना, टू से एनीथिंग। आपके शुरुआत में तो वो कुछ भी कहने में चकित थी, कुछ भी कहने में वो चकी रह रही थी, बट फाइनली, लेकिन अंततः क्या किया, she blurted out the truth, लेकिन अंततः उसने सारा ट्रुथ है वो बयां कर दिया, ठीक है ना, मतलब बिना सोचे समझे बोल देना, उसे कहते हैं ब्लटर्ड। ब्लटर्ड मतलब बिना सोचे समझे बोल देना।
बिना सोचे समझे बोल देना, बिना सोचे समझे बोल देना, कोई चीज बिना सोचे समझे बोल देना। तो आप कह रहे हो कि she was too startled at first to say anything. क्या कहोगे? टू से एनीथिंग। तो टू प्लस टू इन्फिनेटिव का रूल इसमें है। टू प्लस क्या है? टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, टू इन्फिनेटिव का रूल यहां पर बन रहा है, ठीक है ना। क्वेश्चन पूछा गया SSC CGL mains के एग्जाम में 2019 के पेपर के अंदर। ओके, काफी सरल आपका रूल है, कोई ज्यादा इतना मुश्किल रूल नहीं था। चलो समझें आगे क्या कह रहा है। The head had been so busy to go through these files and resolve the matter. देखो क्या कर दिया इस सेंटेंस में, यदि आपने बिजी कह रहा, बिजी तो एक एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव है तो such का इस्तेमाल नहीं होगा, ये अपने आप ही गलत हो गया। सेकंड यदि बात करें टू और सो का इस्तेमाल साथ में हम नहीं करेंगे, ये गलत हो गया। इंप्रूवमेंट आपको करना पड़ेगा क्योंकि सो के साथ that close आता है और आगे टू इन्फिनेटिव दे रखा है, या तो सो और that close बनाओ या यहां पर सो की बजाय टू लिखिएगा। तो क्या होना चाहिए सेंटेंस में कि the head had been too busy to go through. क्या कहोगे? Too busy to go through. Sentence में क्या बनेगा? The head the head had been too busy. अब टू प्लस आपने बिजी कह दिया और उसके बाद में टू इन्फिनेटिव आ गया, to go, too busy to go through. Go through the file मतलब जांच करना, पूरी पूरी चेक करना, ठीक है ना, कंप्लीट चेक करना। Go through the, go through, go through एक फ्रेजल वर्ब होती है, इसका मतलब है कंप्लीट चेकआउट। कोई भी चीज को कंप्लीट चेक करना, कंप्लीट चेक करना, go through complete, complete check करना। तो the head had been too busy to go through these files and resolve the matter. तो टू प्लस टू इन्फिनेटिव का ऑप्शन आएगा। क्वेश्चन बना आपका SSC CGL प्री के एग्जाम में 2018 के अंदर। देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या पूछा है। देखिए क्वेश्चन काफी सरल है, इतने मुश्किल क्वेश्चन नहीं पूछे जाते एग्जाम में। देखो हल्का सा आप थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं तो बहुत आसान क्वेश्चंस होते हैं कि she was so tired to work any longer. अब सो टायर्ड आपका एडजेक्टिव है, ये तो पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव वर्ब की थर्ड फॉर्म एडजेक्टिव के रूप में इस्तेमाल हो रही है, तो सो टायर्ड, ठीक है ना। अब यहां पर क्या करोगे, या तो हम too tired to work any longer sentence भी नेगेटिव कह रहा है कि वो इतना ज़्यादा थक चुका, वो इतनी ज़्यादा थक चुकी थी कि आगे और ज़्यादा काम नहीं कर पाई, तो क्या कहोगे, टू टायर्ड टू वर्क हो सकता है। सो टायरिंग टू वर्क, वो टायरिंग तो थकाने वाली हो जाएगी, वो इतनी ज़्यादा थकाने वाली थी, तो थकाने वाली थोड़ी थी, वो थक गई थी। तो इम्प्रूवमेंट आपको यहाँ पे करना पड़ेगा। और सो टायर्ड टू नॉट, यदि आप सो कह रहे हो तो ये नॉट यहाँ पर गलत हो जाएगा।
ठीक है ना। तो ऑप्शन आपका डी भी गलत है। क्या कर लगाना पड़ेगा आपको, फर्स्ट ऑप्शन लगाना पड़ेगा कि she was too tired to work any longer, कि वो इतनी ज़्यादा थक चुकी थी कि आगे और ज़्यादा काम है वो नहीं कर पाई, ठीक है ना। काफ़ी आसान क्वेश्चन पूछा गया SSC CGL प्री के एग्जाम में 2018 के अंदर, ठीक है ना। चलिए, तो इस तरीके से आपका जो क्वेश्चन बन रहा है वो टू प्लस किसका था, टू इन्फिनेटिव का था। एक आता है enough plus to infinitive. Enough का यूज जब हम करते हैं, इनफ के बाद भी टू इन्फिनेटिव का इस्तेमाल होता है। पहली बात इनफ का भी याद रखना कि इनफ के बाद भी टू इन्फिनेटिव का इस्तेमाल होता है। टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल होता है, इन्फिनेटिव का इस्तेमाल होता है। लेकिन ध्यान रखना कि इनफ का जब भी हम इस्तेमाल करते हैं, वो बात ध्यान रखना कि जैसे इनफ हम यूज करते हैं, जैसे आपने कोई भी एडजेक्टिव आपने यूज करा, एडजेक्टिव स्मार्ट, आपने कंपैरेटिव डिग्री यूज कर ली स्मार्टर, या मान लो आपने सुपरलेटिव यूज कर लिया स्मार्टेस्ट। अब क्या है कि किसी भी एडजेक्टिव जो हम लगाते हैं, ध्यान रखना इनफ जब हम यूज करते हैं तो इनफ का यूज किसी भी एडजेक्टिव या एडवर्ब के हम पहले नहीं करते। इनफ का यूज आपको किसी एडजेक्टिव या एडवर्ब के कहाँ करना पड़ेगा, बाद में करना पड़ेगा। पहली बात तो बाद में आएगा, और दूसरी बात ये भी ध्यान रखना कि इनफ के पहले आने वाली डिग्री जो होती है वो हमेशा पॉजिटिव होती है। कभी भी कंपैरेटिव डिग्री या किसी भी सुपरलेटिव डिग्री का इस्तेमाल आपको इनफ से पहले नहीं करना है। अब कंपैरेटिव डिग्री यूज नहीं कर सकते तो मोर का इस्तेमाल भी नहीं करते और मोस्ट का इस्तेमाल भी आप नहीं करोगे। मोर और मोस्ट का इस्तेमाल भी आप नहीं कर सकते। तो इनफ जो यूज होता है, पहली बात तो ध्यान रखना कि इनफ के बाद आपको टू इन्फिनेटिव का इस्तेमाल करना है, टू प्लस टू इन्फिनेटिव, और इनफ के बाद भी टू इन्फिनेटिव आता है, that close नहीं आता इनफ के बाद। सेकंड बात कि इनफ का यूज होता है वो किसी भी एडजेक्टिव या एडवर्ब के पहले नहीं, बल्कि उन एडजेक्टिव और एडवर्ब के हम बाद में इनफ का यूज करते हैं, ठीक है ना। और इनफ जब यूज करते हैं तो इनफ के पहले आने वाला जो एडजेक्टिव होता है वो हमेशा पॉजिटिव डिग्री का होता है, वो कभी भी कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री का नहीं हो सकता। कंपैरेटिव का नहीं होगा तो मोर भी नहीं आएगा, सुपरलेटिव का नहीं होगा तो मोस्ट भी नहीं आएगा। क्लियर है? तो आपको इसी सेंस में याद रखना है। और बाद में जो आपको यूज करना है कि टू प्लस आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, टू इन्फिनेटिव का इस्तेमाल आपको करना होता है इनफ के साथ, ठीक है ना। और पॉजिटिव सेंस में सेंटेंस बनता है, ना कि नेगेटिव सेंस में। देखो सेंटेंस क्या कह रहा है आपसे, देखो सेंटेंस कह रहा है कि she is intelligent to complete the task on time. अब आप कह रहे हो शी इज इंटेलिजेंट मच, बाद में मच तो लगा नहीं सकते, सो भी लगा नहीं सकते, टू भी नहीं लगा सकते। अब she is too intelligent to complete the task on time ये होता, लेकिन टू का मतलब होता है नेगेटिव अर्थ में होगा, इसका तो मतलब है कि टास्क को कंप्लीट करने के लिए वो ज़रूर से ज़्यादा इंटेलिजेंट है, तो वो तो सेंटेंस ही आपका नेगेटिव चला गया। तो टू, टू इंटेलिजेंट, लेकिन टू लगाते तो इंटेलिजेंट से पहले होना चाहिए था, तो टू ऑप्शन आपका बनेगा नहीं, तो बनेगा कौन, इनफ बनेगा। तो आप कहना होगा शी इज इंटेलिजेंट इनफ, क्या कहोगे, she is intelligent enough to complete the task on time, ठीक है ना। आप कह रहे हो कि इस काम को करने के लिए वो क्या है, जरूरत के हिसाब से इंटेलिजेंट है, ठीक है ना। तो टू पहले लगता है, इनफ बाद में लगता है, और दोनों में ही टू इन्फिनेटिव का इस्तेमाल किया जाता है। कैसे एग्जाम में क्वेश्चन बने हैं देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है, देखिएगा कि aren't you such young to travel by yourself. देखो अब such यंग कह रहा है, अब देखो यंग तो एक एडजेक्टिव है, यंग तो एक एडजेक्टिव है, तो such का इस्तेमाल तो करेंगे नहीं, such की बजाय हमें so लिखें, तो so लिखोगे तो आगे टू ट्रैवल आपका एडजेक्टिव आ गया, टू इन्फिनेटिव आ गया, तो टू इन्फिनेटिव तो टू so के बाद भी नहीं करते। अब टू इन्फिनेटिव किसके बाद करते हैं, या तो टू प्लस टू इन्फिनेटिव होता है या इनफ प्लस टू इन्फिनेटिव होता है। अब यदि टू प्लस टू इन्फिनेटिव करें तो वो तो नेगेटिव सेंस चला जाएगा, क्योंकि आपने सेंटेंस में भी आपने आंट कह दिया तो टू का इस्तेमाल यहाँ हो नहीं सकता। तो या हम so का इस्तेमाल कर नहीं सकते, टू का इस्तेमाल हम यहाँ कर नहीं सकते, और किसका, such का इस्तेमाल यहाँ पर कर नहीं सकते। तो बचा कौन यहाँ पर, क्योंकि आगे टू इन्फिनेटिव दे रखा है, so क्यों नहीं, क्योंकि टू इन्फिनेटिव दे रखा है, so आएगा नहीं। टू किस लिए नहीं, क्योंकि नेगेटिव दे रखा है, टू आएगा नहीं। such का इस्तेमाल कब होता है, जब नाउन आती है तब होता है, और आगे that close होना चाहिए तब आपका such लगाते हैं, तो ये भी नहीं बनेगा। तो टू ट्रैवल आपका इन्फिनेटिव दे रखा है तो आपको इनफ कहना पड़ेगा। तो आपको सेंटेंस कहना पड़ेगा कि आंट यू यंग इनफ, क्या कहना पड़ेगा, young enough to travel by yourself. अब यंग इनफ कहना पड़ेगा। तो देखो इनमें सब में तो गलती है नहीं, गलती कौन से पार्ट में जा रही है, डी में। तो such इनफ की बजाय आपको कहना पड़ेगा यंग एडजेक्टिव पहले और इनफ को यूज आपको बाद में करना पड़ेगा, आपको कहना पड़ेगा यंग इनफ। तो सेंटेंस बनेगा aren't you young enough to travel by yourself, ठीक है ना। आप कह रहे हो कि खुद ट्रैवल करने के लिए क्या आप जरूरत के हिसाब से जमा नहीं हो, ठीक है ना। क्वेश्चन पूछा गया SSC CGL mains 2009 के, 2019 के अंदर। देखो अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, देखो The hall was spacious to accommodate all the guest. देखो अब यहाँ कहना चाह रहे हो कि स्पेशियस आपने एडजेक्टिव यूज कर दिया, अब एडजेक्टिव यूज करा है और उसके बाद टू इन्फिनेटिव लगा रखा है, तो अब क्या होगा, टू तो इसके पहले आता तब होता, ऑल्सो का कोई सेंस नहीं है यहाँ पर, फेयरली और रादर का इस्तेमाल हम यहाँ करेंगे नहीं, तो बनेगा क्या आपका, इनफ का यूज करोगे। क्या यूज करोगे, इनफ। तो आप कहोगे कि the hall was spacious enough. क्या कहोगे, स्पेशियस इनफ। देखो फेयरली का इस्तेमाल हम करते हैं, लेकिन फेयरली का इस्तेमाल स्पेशियस से पहले होगा, ठीक है ना। The hall was fairly spacious, fairly का इस्तेमाल स्पेशियस से पहले होगा। फेयरली और रादर में भी अंतर होता है, उसकी भी हम अलग क्लास के अंदर हम उन्हें डिस्कस करेंगे। तो फेयरली भी स्पेशियस के पहले आता, रादर का इस्तेमाल ज़रूर आप एडजेक्टिव के पहले और बाद दोनों तरफ कर सकते हो, लेकिन रादर सेंटेंस में नेगेटिव अर्थ देता है, तो उसका तो मतलब ज़रूर से कुछ ज़्यादा ही बड़ा था, ठीक है ना, कि आप सभी लोगों को आपने वहाँ पर रखा, तो वो एक आपका सेंस ही अलग दे देगा। तो रादर एक नेगेटिव सेंस होता है, तो फेयरली और रादर यहाँ बनेगा नहीं, तो बनेगा कौन सा ऑप्शन, इनफ बन जाएगा। क्वेश्चन पूछा गया SSC CGL mains के एग्जाम में 2019 दूसरे पेपर के अंदर, ठीक है ना। चलो इसी तरीके से देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या था कि she was so tall to reach the top shelf. देखो क्या कह रहे हो इस सेंटेंस में कि सो टॉल टू रीच, अब देखो टू रीच कह रही है, अब आप सेंटेंस में कह रहे हो कि वो इत, सी वॉज, वो इतनी ज़्यादा लंबी थी कि वो टॉप सेल्फ तक पहुंच गई। टॉप सेल्फ जो घर में अलमीरा होती है, टॉप सेल्फ तक वो पहुंच गई। तो क्या कह रहे हो यहाँ पर, टू टॉल फॉर इस्तेमाल नहीं होगा, गलत हो जाएगा, इंप्रूवमेंट आपको करना पड़ेगा। सो प्लस टू इन्फिनेटिव आता नहीं तो इंप्रूवमेंट हो जाएगा। सो टॉल दैट, अब सो और टॉल दैट करोगे तो दैट के बाद वापस सब्जेक्ट प्लस वर्ब का इस्तेमाल करके क्लोज बनाना पड़ेगा, तो ऑप्शन बनेगा नहीं। तो ऑप्शन कौन सा करना पड़ेगा, tall enough to reach the top shelf. क्या कहोगे यहाँ पर सेंटेंस में कि सी वॉज टॉल इनफ, ठीक है ना, to reach the top shelf, ठीक है ना। यहाँ एक बात ध्यान रखना, सेल्फ के लिए ऑन the self इस्तेमाल होता है, लेकिन रीच अपने बाद में preposition का इस्तेमाल नहीं करता। ऑन the self होता है, ठीक है ना, लेकिन रीच आ रहा है तो रीच के बाद कभी preposition इस्तेमाल नहीं होता। आप ऐसे नहीं कहोगे he reached to, uh, to home, he reached home, he reached at the station, तो he reached the station, he reached at the station नहीं होगा। रीच अपने बाद में preposition का इस्तेमाल नहीं करता है, इस वजह से यहाँ पे ऑन नहीं आया, अन्यथा ऑन द टॉप सेल्फ होता, ठीक है। चलिए क्वेश्चन क्या बना आपका, इनफ प्लस टू इन्फिनेटिव का क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछा गया आपके SSC CGL mains 2019 के पेपर के अंदर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है आपका, देखो समझते हैं। ओके, तो ये आपका रूल था कौन सा, टू प्लस टू इन्फिनेटिव और इनफ प्लस टू इन्फिनेटिव का रूल था, ठीक है ना। इसी तरीके से एक आपका रूल आता है कौन सा, आ, कौन सा, the same. क्या आता है, the same. एक आता है the same. देखो the same के साथ भी क्या करेगा कि आपको विच लगा के दे देगा। The same के साथ विच नहीं आता है, the same के बाद या तो एज आता है और या आपको दैट लगाना है। The same as और the same that का इस्तेमाल आपको करना होगा, ठीक है ना। The same, the same के साथ कभी भी विच का इस्तेमाल नहीं होगा, या तो होता है the same as और या होता है the same that. देखो the same as का मतलब होता है, देखो यदि आप the same लगाते हो और उसके बाद एज लगाते हो तो इसका तो मतलब होता है उसके जैसा, उसके जैसा, ना कि वही। आप कह रहे वह नहीं, उसके जैसा है, वो सेम नहीं है, उसके जैसा है। और यदि आपने the same के साथ आपने यदि दैट लगा रखा है, यदि आपने the same के साथ यदि आपने दैट लगा के रखा हुआ है, the same that, the same that का मतलब होता है कि वही, वही है, कोई दूसरा नहीं, कोई दूसरा नहीं। आप कह रहे वही है, कोई दूसरा नहीं है, आप उसी की बात कर रहे हो, ठीक है ना, किसी दूसरे की बात नहीं। The same that वही है, कोई दूसरा नहीं है, आप उसी की बात कर रहे हो। और the same as का मतलब होता है उसके जैसा है, वो सेम नहीं है, उसके जैसा कोई दूसरा है, ठीक है ना। तो the same as उसके जैसा है, वो सेम नहीं है, उसके जैसा कोई दूसरा है। The same that मतलब वही है, कोई दूसरे की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना। ये अंतर आता है। तो ध्यान ये रखना कि the same के बाद कभी भी आप किसका, विच का यूज या किसी दूसरे डब्ल्यू एच वर्ड का यूज ना करके हुए आपको दैट या एज लगाना है। That, that तब होगा जब वही होता है, कोई दूसरे की बात नहीं करते हैं तब, और एज तब होता है जब उसके जैसे किसी चीज की बात कर रहे होते हो तब आता है। देखो क्या सेंटेंस आपका बनता है, देखो सेंटेंस है आपका, देखो first, this is perhaps the same dog. Same जब भी यूज करते हो तो आर्टिकल the जरूर लगाएँ सेंटेंस में। This is perhaps the same dog which bit her while she was returning from college. अब इस सेंटेंस में देखो क्या कह रहा है कि आपके this is perhaps the same dog और आपने विच कह दिया। अब यदि आप the same कह रहे हो तो the same के बाद में आपको विच का इस्तेमाल नहीं करते हुए आपको या तो दैट लगाएँगे और या आप एज लगाएँगे। लेकिन क्या लगाएँ आप, इसमें दैट लगाओगे एज लगाओगे तो आपको सेंटेंस के मीनिंग को देखना पड़ेगा कि वो क्या कहना चाह रहा है, सेंटेंस का मीनिंग क्या कह रहा है। देखो this is perhaps the same dog, आप कह रहे हो कि वह उस कुत्ते के जैसा ही है जो उसे काटा, that bit her while she was returning from college, जब वो कॉलेज से वापस आ रही थी। अब आप कह रहे कि वह वैसा ही कुत्ता है जैसा उसको काटा। अब कुत्ते जैसा कुत्ता थोड़ी होगा। आप ये थोड़ी कहोगे ये वाला कुत्ता उस कुत्ते जैसा है जिस जो उसे काटा था जब वो कॉलेज से आ रही थी। अरे कुत्ते जैसा कुत्ता क्या, कुत्ता तो एक जैसा ही होता है। तो आपको कहना पड़ेगा कि यह वही कुत्ता है जो उसे काटा जब वो कॉलेज से आ रही थी। तो आपको यहाँ पर the same as नहीं, आपको कहना पड़ेगा the same that. आपको यहाँ एज नहीं, आपको कहना पड़ेगा the same that. आप कह रहे हो कि यह वैसा ही कुत्ता, यह वही कुत्ता है जो उसे काटा था जब वो कॉलेज से आ रही थी। ठीक है ना। इस सेंटेंस में दो तीन चीजें देखो बहुत अच्छे से समझने लायक है। एक तो यहाँ बिट का देखो यूज समझना। बिट यहाँ पर वर्ब की सेकंड वाली फॉर्म दे रखी है। बिट वर्ब की कौन सी वाली फॉर्म है? सेकंड फॉर्म है। फर्स्ट फॉर्म बाइट होती है। फर्स्ट फॉर्म क्या होती है? बाइट होती है। और इसकी सिंगुलर रूप होती है वो होती है बाइट्स। तो ये तो प्लूरल फॉर्म है और ये आपकी सिंगुलर फॉर्म है। सेकंड जो फॉर्म होती है ना वो बिट होती है और थर्ड वाली फॉर्म होती है वो बिटन होती है। तो यहाँ सेंटेंस में ये बात ध्यान रखनी होगी कि बिट वर्ब की कौन सी वाली फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है, ये चीज ध्यान रखना। ठीक है ना। बाइटिंग आपकी कौन सी फॉर्म है? बिटिंग नहीं होता, बाइटिंग होता है आपकी आईएनजी फॉर्म, और टू बिट होता है आपके, टू बिट नहीं टू बाइट होता है। तो फोर्थ फॉर्म कौन सी होगी? बाइटिंग। कौन सी होगी? तो बाइटिंग आपकी कौन सी आईएनजी वाली फॉर्म, और टू इन्फिनिटिव फॉर्म कौन सी होती है? टू प्लस। अब आप बिट नहीं कर सकते, बिट तो सेकंड फॉर्म है, टू के साथ सेकंड फॉर्म नहीं आती, टू के साथ हमेशा फर्स्ट फॉर्म चलती है। टू बाइट होता है, ना कि टू बिट कहोगे। टू बाइट, टू बिट करके भी एरर आपके एग्जाम में दी जाती है। To bite, to plus verb की फर्स्ट फॉर्म होती है, कभी भी टू प्लस सेकंड फॉर्म मत लगा देना, टू के बाद कभी सेकंड फॉर्म नहीं आती। ठीक है ना। अब आप कह रहे हो यहाँ पर this is the same dog that bit her, bit मतलब वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा रहे हो, her while she was returning from college. एक आपको ये भी ध्यान रखना है कि रिटर्निंग के साथ में बैक का इस्तेमाल आप नहीं कर सकते, क्योंकि रिटर्न का मतलब ही क्या होता है, कम बैक होता है, तो रिटर्न बैक आप नहीं कह सकते, ये क्वेश्चन आपका नॉर्मल बनता है। फ्रॉम कॉलेज, एक यहाँ पर और रूल भी है, from college, from the college नहीं लगा सकते। जब आप प्राइमरी पर्पज के लिए आप किसी कॉलेज से घर आते हो या किसी कॉलेज जाते हो, आप पढ़ने के लिए जा रहे हो ऑब्वियसली, तो उस कंडीशन में ये जो कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, स्कूल वगैरह, टेम्पल है, चर्च है, हॉस्पिटल है, ऐसे वर्ड के साथ में आप आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं करते हो। तो फ्रॉम द कॉलेज नहीं, फ्रॉम कॉलेज आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो एक रूल यहाँ भी याद रखना है कि यहाँ पर आर्टिकल the का कोई सेंस नहीं था। तो this is perhaps the same dog that bit her while she was returning from college. एक यहाँ पे एक बात भी ध्यान रखना कि यहाँ पर वाइल की जगह आप व्हेन का इस्तेमाल भी नहीं कर सकते। आप व्हेन क्यों यूज नहीं कर सकते? जब एक काम के पैरेलल कोई दूसरा काम होता है, एक काम के साथ साथ यदि कोई दूसरा काम हो रहा होता है, तो उस दौरान कभी भी आप व्हेन का इस्तेमाल नहीं करेंगे।
आपको वाइल यूज करना पड़ेगा। तो आप कह रहे हो कि this is पर the same dog that bit her while she was returning from college. आप कह रहे यह वही कुत्ता है जो उसे काटा जब वो कॉलेज से आ रही थी, ठीक है ना, समझ रहे हो। क्वेश्चन पूछा गया SSC CPO प्री के एग्जाम में 2014 के अंदर पूछा गया आपका क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका। This is the same car which I saw in Mumbai, it's a popular brand. आप ये सेंटेंस कह रहे हो कि यह वैसी ही कार है जैसी कि मैंने कहाँ देखी, मुंबई के अंदर देखी, यह एक पॉपुलर ब्रांड है। आप ये कहना चाह रहे हो कि यह एक पॉपुलर ब्रांड है और आप कह रहे हो यह वही कार है जो मैंने मुंबई में देखी थी। अरे जो मुंबई में आपने कार देखी वही कार आपने दिल्ली में या मान लो आप यहाँ जयपुर में थोड़ी देख रहे हो। आप ये कहना चाह रहे हो कि मैंने वो कार जो मैंने मुंबई में देखी यह उसके जैसी ही दूसरी कार है, ठीक है, ना कि वही कार है। आप कह रहे यह उस कार के जैसी है जैसी कि मैंने मुंबई में देखी थी। जब आपको ऐसे किसी प्लेस के बारे में बात कर रहा हो उस कंडीशन में हो सकता है जैसे मान लो आप मुंबई में ही खड़े हो और आप कह रहे मुंबई में देखी थी, लेकिन थोड़ा कॉमन सेंस आपको लगाना है कि यदि आप कह रहे हो कि ये वैसी कार है जिससे कि मैंने मुंबई में देखी थी, तो ऑब्वियसली आप उस मुंबई में नहीं हो बल्कि आप किसी दूसरे शहर में हो, ठीक है ना। तो उस कंडीशन में वही कार नहीं होकर के वो उस कार के जैसी दूसरी कार है, क्योंकि आगे एक पॉपुलर ब्रांड की बात कर रहा है। तो आपको कहना पड़ेगा this is the same car. अब आपको विच आई सो नहीं, आपको कहना पड़ेगा यहाँ पर एज आई सो। अब यहाँ पर दैट का इस्तेमाल आप नहीं कर सकते। आप ऐसा नहीं कहोगे कि वह वही कार है। आप यदि सेंटेंस में वैसे ही कहना चाहते हो तो आप कहिए, उसमें प्रॉब्लम नहीं करेगा, लेकिन आपको सेंटेंस स्ट्रक्चर यदि एग्जाम में आता है तो दैट की बजाय आपको यहाँ पर एज करना पड़ेगा, क्योंकि प्राइमरी थॉट होते हैं उसी को मानता है, सेकेंडरी थॉट आपकी अपनी मर्जी होती है। समझ रहे हो ना कि प्राइमा जैसे भी आपका पहले सेंटेंस सामने आता है उस कंडीशन में हमें लगता है कि वो आप उसके जैसी बात कर रहे हो कि उसी की बात कर रहे हो, ठीक है ना। तो उस कंडीशन में आपको वहां उसके जैसे के अर्थ में आना चाहिए। तो सेंटेंस बनेगा this is the same car as I saw in Mumbai. आपके लिए वैसी ही कार है जैसी कि मैंने मुंबई में देखी थी, ये एक पॉपुलर ब्रांड है। क्वेश्चन पूछा गया SSC, CHSL exam 2017 के पेपर के अंदर आपका क्वेश्चन पूछा गया था। क्लियर है? तो ये था आपका कौन सा, the same as और the same that का यूज, ठीक है ना। तो आज के वीडियो में जो भी हमने रूल पढ़े हैं वो एक से एक बढ़कर हैं, अच्छे रूल्स हैं, एग्जाम से बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। देखो अभी हमने जो भी previous year के क्वेश्चंस हमने पढ़े हैं, ठीक है ना, उन सभी में आपके ये क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। Okay, thanks, thanks for watching, ठीक है ना। यदि आपको मेरा काम पसंद है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है ना। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो के लिए तब तक के लिए बाय बाय।